हेलो दोस्तों मेंटर फुलूएंट यूटूब चैनल पर हिंदी अडियोबुक समरी सबकुछ साइकलोजी है एवरीथिंग इस साइकलोजी के एपीसोड 23 में आपका फिर से स्वागत है अपनी नेचरल रियक्शन पर भरोसा करें अपनी नेचरल रियक्शन पर भरोसा करना हैपनिंग में इस्तित होने का दूसरा सीधा उपाय है और यह अच्छे से समझने है तू मनुस्तीवन की एक सचाई बड़ी गहराई से अपने जहन में उतार लो कि किस मनुस को क्या बनना या हैपनिंग के ही अधीन है प्रन्तु मन करे और यह सत्ता ही मनुस की गरिमा है और यही मनुस्त जीवन का खेल भी है और कहीं बहुत गहराई में उसकी अपना जीवन स्वैंग बनाने की कोशिस ही उसके तमाम दुखों का कारण भी है फिर अभी आपके लिए समझने योग बात यह है कि मनुस्त तो एक है किन्तु उसे एक बनाने वाली दो विप्रिट सक्तियां है एक तो बुद्धी जो उसकी अपनी है अतनिशित ही उसकी ज्यादा चलती है और दूसरी है उसकी हैपनिंग जिसकी कोई ज्यादा चलने नहीं देता है क्योंकि अधिकांस लोग अपना जीवन इस बुद्धी के सहारे जाने के पडियास करते हैं अब सवाल यह उठता है कि फिर मनुस्र की बुद्धी यह सारी प्रियरनाय कहां से लाती है तो निशित ही पडिवार समाज सिख्षा और अन लोगों के जीवन देह कर और उसकी बाते सुनकर और कैसे तो वह अपनी सीखी समझी सारी बाते मिला कर यह तै करता है कि ऐसा बनना है और यह करना उसके लिए हितकर है फिर वह उपलब्ध तमाम बातों वस्तूओं और मौकों का अच्छे बुरे तरीके से अपना तै किया बनाने है तू इस्तेमाल करता है चलो यह तो एक पजती हुई जीवन बनाने की निश्चित ही इसमें कड़ी मेहनत है और हर कोई दिन रात यह मेहनत कर भी रहा है अब दूसरी बात यह है कि हैपनिंग की तो हर्म समझ ही चुके हैं कि संजुक्त हैपनिंग की महान लिला चल नहीं रही है और उसकी इस लिला में मनुस भी सामिल होता ही है लेकिन यह संजुक्त हैपनिंग को मिली कर्म करने की पुर्ण स्वतंतरता के कारण उसके साथ जबरदस्ती नहीं कर सकती परंतु सवाल यह कि जबरदस्ती कर सके या ना कर सके उसकी इस संजुक्त हैपनिंग में मनुस सामिल तो है तो उसकी happening की यह धारा मनुस में से बहती तोड़ाती ही है और उसकी उसी धारा को हम मनुस की psychological happening कहते हैं मनुस की यह psychological happening एक मार्ग है जिसके जड़िये वह जो बनना होता है बनता चला जाता है और सच कहूं तो यही जीवन बनाने का एक सही तरीका है यानि मनुस के पास कुदरत की त्रिगूनी माया की आधार पर तीन option असपस्ट होते हैं प्रथम happening जो बनाना चाहे बनता चला जाए दुसरा बुद्धी जहां ले जाए वहां चला जाए और तीसरा होता है कि कभी बुद्धी के मार्ग पर चलें तो कभी happening के और इन तीनों option के अपने परिनामते हैं happening से चलने वाला सुख पुर्वक जीता है और एक दिन बड़ा creative उसके भीतर से निकलता है वहीं दूसरी ओर जो सिर्फ बुद्धी से चलता है वह करी मेहनत तो करता है लेकिन फिर भी उसके जीवन में अनंद और आराम को कोई अस्थान नहीं होता अपना पूरा जीवन वह ठका हारा और मरा मरा ही जीता है और तीसरा वह होता है जो कभी happening और कभी बुद्धी से चलता है और वह समय आने पर भीर भी जाता है और समय मिलने पर आराम भी कर लेता है और यहां यह अस्पष्ट कर दूं कि अधिकांस लोग इस तीसरे आफसन में ही जी रहे होते हैं लेकिन यहां एक बात अस्पष्ट समझ ले कि मनुस जादा से जादा वह बन सकता है जो happening उसे बनाती चली जाए बाकी मनुस से बुधी से कितनी ही planning कर ले या कितनी ही करी मेनत कर ले वह अपनी चम्ता से हमेशा कई गुना कम ही पाएगा यहां एक बात और समझ ले की मनुस जीवन के दो ही मकसद होते हैं एक जीवन में आनंद और सान्ती बनी रहे इसका ध्यान रखना और दूसरा अपने भीतर से कोई न कोई अधूत क्रियेटिव वह निकले यह तैक करना ताकि वह सुकून से मर सके की जीवन वियर्थ नहीं गया और यह सिर्फ और सिर्फ हैपनिंग में संभाव है क्योंकि हर डूइंग एक कस्ट है यानि जीवन का पहला मकसद तो डूइंग करते ही छू हो जाता है वही किरियेटिवीटी कभी डूइंग से बह नहीं सकती अर्थात जीवन का दूसरा मकसद भी डूइंग से नहीं पाया जा सकता है लेकिन उसके बावजूद हर कोई doing पर उतारू है मनुस अपनी natural happening और natural reaction पर भरोसा नहीं कर पा रहा है यहाँ natural happening और natural reaction का फर्क भी समझ लेना natural happening वा है जो मनुस के पैदा होते वक्त की स्थिती होती है यानि जब doing उसमें बिल्कुल नहीं होती है लेकिन जैसे ही उसकी सिक्षा और समझाई से चालू होती हैं कि वह doing करने लग जाता है और हर psychological परभाव की तरह मनुस की इस doing के भी दो तरफा परभाव होते हैं एक तो वह कुछ करने लग जाता है जो आ नहीं रहा होता है वह ऐसा क्यों करता है तो निशी थी वह कुछ धे और चंद मक्त कांगछाओं के चकर में ऐसा करता है और दूसरा वह अपनी natural happening को दबाता है वह क्यों दबाता है तो निशी थी अच्छे बुरे वह लाभानी की बुधी लगाकर बस इन दो कार्णों से उसकी natural happening की धारा जो बह रही होती है वह बात बात पर reaction की happening में बदल जाती है यानि उसकी natural happening से बह रही आनंद, मस्ती, इक्छा और मूड की धाराएं जलन, चिंता, जिद, frustration वगारा में बदलना सुरू हो जाती है और चुकि ये सब चीजें बुरी हैं और परिशान भी बहुत करती हैं बस इसलिए वह फिर इन पर भी दो तरफावार शुरू कर देता है एक तो वह इन्हें दबाना शुरू कर देता है तथा दूसरा इन्हें से छुटकारा पाने के परयतन में लग जाता है और चुकि हर परयतने एक डूइंग है अतावा अपने चिंता टेंशन और जलन कम करने की जगा और बढ़ाता चला जाता है बस इस चक्रभीव में फसे मनुस की आनंद और मस्ती की बाह रही हैपिनिंग की धारा तो जाने कहां छुओ जाती है और बदले में इन नेचरल रियेक्शन की धारा अगले गले पढ़ जाती है फिर तो दूसरा आगे बढ़ा तो जलन पकर लेती है जरा सा कुछ इधर हुदर हुआ की चिंता पकर लेती है फ्रस्टेशन तो बात बे बात निकलता ही रहता है और कुरोध तो पूछो ही मत दूसरे पर निकालने का मौका नहीं बनता है तो खुद पर ही निकालते रहता है अब यहां मैं अस्पष्ट कर दूं कि मनुस जलन या कुरोध पकरे कि मनुस जलन या कुरोध पकड़े उसे मुझे कोई एतराज नहीं क्योंकि वह गलत होने के बावजूद है क्योंकि वह गलत होने के बावजूद है तो उसकी अपनी नेचरल रियक्शन की हैपनिंग लेकिन दिकत तब आती है जब वह अपनी natural reaction को भी दबाना शुरू कर देता है यह बड़ी खतरना कवस्ता है क्योंकि इससे वह वापस natural happening में इस्तित होने की तमाम संभावनाव पर लाते लगा देता है ताले लगा देता है अब natural happening में पैदा हुए थे और उसी में बने रहते तब तो कोई बात ही नहीं था बुद्ध एडिशन या मोजार्ट हो ही जाते चलो natural reaction ओड़ ली तो भी कोई बात नहीं है विक्रित ही सही पर फिर भी वह है तो एक happening ही उसका साथ देते तो भी जल्द ही उससे चुटकारा हो जाता और वापस बचने की खोई natural happening की लाइन पकर लेते प्रन्तु उसको भी दवाना जीवन में सुख और सफलता के सारे द्वार बंद कर देता है सो में हरवानी कर अपनी natural reaction जो भी और जैसी भी है उन पर भरोसा करना सुरू करें वे चाहे जैसी भी है आपकी अपनी अरजित की हुई है natural happening के निकट हैं सो उन्हें बह जाने दीजिए अब यह तो आप असपस टूर्प से समझ गए होंगे कि अपनी natural reaction पर भरोसा करना happening में इस्तित होने का एकदम सरल उपाय है परन्तु उसके बावजूद मैं जानता हूँ कि आपके लिए अपनी natural reaction के साथ जीना या उन्हें पूरी तरह निकलने देना आसान नहीं होगा और इसके तीन परमुख कारण है एक तो आपको अपनी यह natural reaction पर अकसर घाटा करवाने वाली मालुम परती है और घाटा तो साधारन मान सिक्ता में बरदास्थी नहीं है किसी बात पर या किसी व्यक्ति पर भीतर से कुरोध आ तो रहा है परन्तु पर दर्शित करने पर हंगामा खड़ा हो जाने का यह उस व्यक्ति के बुरा मान जाने का डर सताता ही है बस कुरोध दबा दिया जाता है यानि किसी बात पर विरोध की इक्षा तो होती है परन्तु सामने वाले के परभाव में चुपी साधना हितकर जान पड़ता है यही बात सत कहने से लेकर हक की बात करने तक सब पर लागू होती है बात बात पर तरह तरह की नेचुरल लियक्षन आती तो है प्रंतुवेफ फायदा कारक न जान परने के कारण दबा दी जाती है दूसरी बात कहूं तो कई भावों और बातों को आप और आपका समाज पूरा मानता है जैसे कुरोध करना, जलन पकरना, किसी का बुरा सोचना, किसी के औहीत का ख्याल आना वगएरा अब समाज के बुरा मानने से आपको ऐसे भाव आना बंद तो नहीं हो जाते प्रंतु उन्हें बंती कोशिस आप प्रकट करने से कतराते हैं कियोंकि इससे आपको अपने कैरेक्टर और इमेज दोनों पर खत्रा नजर आता है इसी का परिनाम है कि भीतर चाहे जो हो प्रंतु बाहर हर कोई धर्म और समाज के दायरे में ही बड़त रहा होता है और फिर आती है तीसरी कारण से नचरल डियेक्शन दबाने की बात तो यह प्री कंडिशनिंग के कारण होता है बच्चा कुछ बड़ा होते ही अपने जीवन के चंद धेय बना लेता है कुछ महक्तु कंच्छाएं ओड़ लेता है कई मनताओं और सिध्यानतों को अपना लेता है लेकिन यह सारी कंडिशनिंग उसकी बुद्धी की होती है इसका उसकी नचरल हैपनिंग से कोई संबंध नहीं बन पाता है वहाँ से तो मूड और इक्षाएं अपने हिसाब से आती जाती ही राती है लेकिन अक्सर वे उसे अपने जीवन के धिये में बाधक नजर आती है बस वह उन्हें भी दवाता चला जाता है अब नचरल रियक्षन दवाने के तीन कारण तो असपस्ट हो गए प्रंतु सवाल या कि किया किसी भी कारण से नचरल रियक्षन दवाना जरूरी है करता है कि नचरल रियक्षन दवाने के दुस्त परिनाम मनुस भोग रहा है अब थोड़ा कुछ और बातों पर गौर करें पहली बात तोया कि जब इस पूरी परकिर्टी में कुछ भी अकारण नहीं है तो फिर आपकी नचरल रियक्षन अकारण क्यों आने लगी और सच तोया है कि वे अकारण है भी नहीं वह एक ऐसा मार्ग है जो आपको वापस अपने बच्पन की नेचरल साइकलोजी में इस्तित कर सकता है और एक बार आपने बचपन की नेचरल साइकलोजी वापस पाली तो आप इस परकिर्ती की संजुक्त हैपनिंग के हिससे हो गए तो फिर आपके जीवन को सुखी और मसफल बनाने की जिमेदारी उस परकिर्ती की हैपनिंग की हो गई जिसे चांद तारे और प्रिथवी तक चलाय मान है बला इसके लिए आपके भीतर से क्रियेटिवीटी को बहाना क्या मुश्किल और कड़किर्ती पर ऐसा भरोसा को ही मैं इस्वर पर भरोसा करना मानता हूँ बाकी तो संसार के सारे बुद्धी मान इस्वर की सत्ता पर भरोसा जता ही रहे होते हैं खैर होगा अभी तो या समझने की आपकी नेचरल डियेक्शन एक मार्ग है जो आपको अपने बच्पन की नेचरल साइकलोजी में वापस ले जाती है और जब मार्ग है तो उसमें कुछ मिलेगा और कुछ खोएगा जो जो वस्तुएं ब्यक्ति या विचार आपको अपनी बच्पन की साइकलोजी में इस्थित होने में सहायक होंगे वे वे आपको अपनी इन नेचरल डियेक्शन से मिलते चले जाएंगे और सवभाविक रूप से जो जो बाधक हैं वे भी छर्टे चले जाएंगे अब इसे अच्छा क्या हो सकता है या मैंने बरी ही महत्पुर्ण बात कही है समझ में नहीं आई तो दो बार और पढ़ लेना पर यह एक बात समझ अवस लेना आपका तक्छन अपनी नेचरल डियेक्शन पर भोरोसा बैठ जाएगा हो सके तो इस बात को अपने पुराने अनुभावों के तराजू में भी तौल लेना आपको कई उधारन मिल जाएंगे कि आपको किसी पर कुरोध आया और निकाल दिया तो परिनाम में उससे रिष्टे तूट गए पीछे से मालूम परा कि आप बच गए वरना वह तो आपको धोखा देने है तू ही आपसे रिष्टे मजबुत कर रहा था अता अपनी नेचुरल रियक्शन पर भरोसा करना बनता है होगा इस बात को विष्टार से समझने है तू जरा परकिर्टी पर नजर घुमाओ परकिर्टी की हर वस्तु कितनी प्रगाड़ता से रियक्ट करती है आप हें की तरह परकिर्थी के हर पदार्थ की भी नेचरल के साथ साथ कंबिनेशन साइकलोजी होती है लेकिन इससे डर कर वे आपकी तरह उन्हें दबाने की डूइंग पर थोड़े ही उतर आती हैं थोड़ा गौर करो कि कितनी पुर्णता से परकिर्टी की हर वस्तू नेचरल रियक्षन पर कट करती है। जब बादल बरसते हैं तो सिर्फ बरसते हैं और यही कारण है कि जब पूरा बरस लेते हैं तो सुड़ी फिर बाहर निकल आता है। लेकिन आप क्या करते हैं। क्रोध परकिर्टी के रियक्षनों की पत्ति से अलग थोड़े ही है। कि इतनी बार कह चुका हूं कि आप भी परकिर्टी का ही एक हिसा है। इसलिए आपकी हर चीज परकिर्टी होनी चाहिए। और खुद देख लिजिए। चुकि आप अपने पर 6 क्रोध रूपी बादल को पू अपने पूर्णता से निकलता ही नहीं है। और फिर परकिर्टी में बादलो का गरजना कोई बुरा थोड़े ही मन जा रहा है। फिर आप अपने कुरोध को बुरा क्यों मान रहे हैं। जब और जितना आए पूरा का पूरा बरस जाने दो। देखो पूरा कुरोध बरसते ही आप किस कदर सांत हो जाते हैं। और फिर आप कुरोध बरसते किस पर हैं। अतिकान समय उन्हीं पर जो आपके निकट हैं। और या परकिर्टी भी है। और या प्रकृतिक भी है। बादल पानी से ही बनते हैं और कुरोध में पानी ही बरसते हैं। पथरों से उनका ले देना देना है यही कारण है कि जिन पर आप खुलकर कुरोध बरसाते हैं उन्हीं से प्यार भी कर पाते हैं जिन पर आप खुलकर कुरोध नहीं बरसा पाते हैं उनसे आपका कभी प्यार भी नहीं हो पाता यह सारे अनुभव आपको हैं फिर भी आप खुलकर कुरोध करने से कत राते हैं, और सच कहूं, तो इसी कारण आप खुल कर कभी प्यार भी नहीं कर पाते हैं, दुसरी बात या कि जिस तरह आप कर नहीं रहे होते हैं, वैसे ही दूसरा भी कर नहीं होता है, क्रोध सबके अपने natural reaction की happening है और जब क्रोध आपका या किसी का पैदा किया हुआ ही नहीं है तो सब एक दूसरे से सब एक दूसरे के क्रोध का बुड़ा मानते ही क्यों है जब जो क्रोध करें मानलो की natural reaction दे रहा है बात समाप्त हुई कुरोध निकल जाने के बाद न उस बात की चर्चा करो न बुरा मानो मानो यदि मनुस आपस में एक दूसरे को इतना सवयोग भी करने लग जाए तो संपूर्ण मनुसता का अच्छा खासा उधार हो जाए और फिर चलो दूसरा सवयोग करे ना करे आप तो समझ गए कि यहाँ आपकी नेचरल लियक्षन है और तमाम नेचरल लियक्षनों को पुर्णता में परकट कर ही आप वापस अपने बचपन की हैपनिंग पा सकते है आप कहेंगे चलो कुरोध परकट कर दिया और किसी ने बुरा मान कर संबन तोड़ दिया तो भी आप चिंता क्यों करते हैं आपके जीवन के उधार के लिए किसी का संबन जरूरी है कि आपके बचपन की हैपनिंग निश्चित ही आपके बच्पन की हैपनिंग तो फिर यह क्यों नहीं समझते कि वह व्यक्ति आपके बच्पन की हैपनिंग प्राप्त करने में बाधक होगा तो धन्यवाद क्रोध रूपी नेचरल रियक्षन का जिसके कारण आपकी उससे जान छूटी यानि एक नहीं हजार कारणों से आपको अपने नेचरल रियक्षनों पर भरोसा कर उन्हें पुर्णता से निकालना ही परेगा और यह बात कुरोध ही नहीं नेचरल रियक्षन से आ रहे तमाम भाव पर लागू होती है अता उमीद है कि आप अपने बच्पन की हैपनिंग वापस पाने है तू इतना तो कड़ी लेंगे और जब एक बार बच्पन की हैपनिंग पा लेंगे तो जलन, फ्रस्टेशन, चिंता, टेंसन वगेरा से पुरी तरह आपका छुटकारा हो जाएगा और उनसे चुटकारा पाते ही फिर आपकी हैपनिंग में इक्षाओं वा मूड के धक्के तेजी से आने शुरू हो जाएगे सो भाविक तोर पर फिर आपको वहाँ से इक्षाओं और मूड के साथ बहना शुरू करना होगा यह भी एक मार्ग है आपके भीतर से क्रियेटिविटी बह जाने का सो अपने इक्षा और मूड के मुताबिक चलने के मार्ग पर भी आपसे बहुत कुछ बिछरेगा और कई कुछ मिलेगा और निसंदेह उस समय भी आपको मिलने बिछरने के इस खेल में अपनी हैपनिंग पर पूरा भरोसा करना होगा बस इन दो मार्गों पर सफलता पुर्वक्चल लेने से आपके भीतर से महान क्रियेटिविटी बह जाएगी जो एक मनुस होने के नाते आपके जीवन का मकसद होना चाहिए और मकसद प्राप्त कर लोगे तो राजा की तरह मरोगे वरना भिखारी की मौत तो अपने नसीब में अपने कर्मों से अधिकांस लोगों ने लिखी लिये तो एक बार फिर आपकी नेचरल रियेक्शन की पूरी साइकलोजी संछेप में समझाऊं तो या आप ही की अरजित की हुई वह पूंजी है जो अपने डूइंग के चकर में अपनी नेचरल हैपनिंग मार कर पाई है अब वह जो भी है और जैसी भी है वह आपका सत्य है और उसे बीना छेरचार के पुरुनता से निकालना ही आपको वापस अपनी नेचरल हैपनिंग में इस्तित कर सकता है और नेचरल हैपनिंग का अर्थी जीवन का आनन्द सफलता से भड़ा होना है अनन्द और सफलता से भड़ा होना है अतव वगयर अपने नेचरल येक्षनों पर भरोसा किये आप जीवन में कभी अनन्द और सफलता नहीं पा सकते हैं आप विश्वास जाने की आपकी नेच्रल येक्षन आपको हर उस वस्तु और व्यक्ति से अपने आप दूर कर देगी जो आपके आनंदव सफलता में बाधक हो सकते हैं और हर उस वस्तु और व्यक्ति को निकट ला देगी जो सफलता दिलवाने में सहायक हो सकते हैं प्रंतु चुकी ये सारी बाते आप बुधी से तय करने में लगे है इसलिए सफलता दूर दूर तक दस्तक देती नजर नहीं आ रही है ठीक ऐसा ही सरनागती आपको अपने मूरवाइक शाओं की भी स्वीकार्नी होगी क्योंकि वह भी आपकी साइकलोजिकल हैपनिंग ही है और वह भी आपको जिस वस्तू जिस व्यक्ति वह जिस छेतर में आपको सफलता मिल सकती होगी उसके निकट ले जाएगी और जो भी व्यक्ति उस वस्तू या छेतर बाधक होंगे उनसे आपको स्वता ही दूर कर देगी यानि कूल मिलाकर आप जहां वा जिस हाल में क्यों नहों आपकी चाहे जो साइकलोजी क्यों नहों हो गई हो अपनी नेचरल रियेक्शन पर तथा नेचरल मूड वा इक्छाओं को भरपूर सहयोग किये वगएर आप जीवन में आनंद और सफलता नहीं पा सकते हैं सो आप अपनी नेचरल साइकलोजी को सुधारने या उसे कोशने की वजाए उसे सहयोग कर जल्द ही अपनी नेचरल साइकलोजी पाकर जीवन को आनंद और सफलता की रापर लगा देंगे बस इस उमीद के साथ इस विशय पर चर्चा यहीं समात करता हूँ बिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में तब तक अपना धेर सारा ख्याल रखे लाइफ को खुब इंजवाय करें खुब मस्ती से जीएं आपका बहुत बहुत धन्यवाद